दोस्तों, बिहार के परिषदीय उच्च प्राथमिक यानी कि मिडिल स्कूल जिसको बोलते हैं, उसमें छः से आठ तक के जो पद आए हुए हैं, जिसका विज्ञापन जारी हो चुका है, लगभग बत्तीस हज़ार पद हैं, इसका डिटेल नोटिफिकेशन अभी आना बाकी है। तो आप सभी अभ्यर्थियों के कमेंट आए हुए हैं कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर के, तो इसमें हम लोग ऑफिशियल जानकारी लेंगे, चाहे आपने ग्रेजुएशन में बीए लिया है या फिर बीएससी किया हो आपने, या फिर BCom किया हो, या फिर BBA किया हो, या फिर BTECH किया हो, तो आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या रहेगा, सब कुछ डिटेल में जानेंगे। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे जो चीज़ें जो लैंग्वेज वाले स्टूडेंट हैं, जिनका ग्रेजुएशन में लैंग्वेज रहा होगा, सब कुछ डिटेल में जानने वाले हैं। बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। स्क्रीन पर आप लोग ये भी देख पा रहे होंगे, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभ्यर्थियों के मन में जो संदेह है, जो नियमावली बीस सितंबर दो हज़ार तेईस को बिहार राज्य सरकार के द्वारा जारी की गई थी, उसमें तीन प्रकार के शिक्षकों का जिक्र किया गया था। पहला गणित और विज्ञान, दूसरा सामाजिक विज्ञान और तीसरा भाषा शिक्षक। और जब आप इसमें एलिजिबिलिटी में देखते हैं तो यहाँ पर बीए और बीएससी का जिक्र तो किया जाता है मिनिमम एलिजिबिलिटी में, लेकिन न तो BCom का और न ही BBA का और न ही BTECH का जिक्र किया गया है। तो क्या BCom, BTECH और ये सभी स्ट्रीम वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे? सिक्स टू एट वाली भर्ती में इसके बारे में लगातार आप सभी के कमेंट के माध्यम से क्वेश्चन किए जा रहे हैं। और साथ ही में जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन है उसको लेकर के जो BTECH BTECH का जो चार साल का होता है, BA BSc जो तीन साल का होता है, इसमें जो है क्या सब्जेक्ट, सारा सब्जेक्ट जो आप लेने जा रहे हो वो तीनों साल होना चाहिए या दो साल होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं। दोस्तों देखिए, बिहार सरकार के द्वारा टीजीटी पीजीटी के लिए जो नियमावली जारी की गई थी, उस नियमावली को अभी आप लोग अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये नियमावली आरटीई एक्ट के प्रावधानों और एनसीटीई के गाइडलाइन के अनुसार बनाई गई है। आरटीई एक्ट 2009 को अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें उच्च प्राथमिक विद्यालय में यही तीन प्रकार के शिक्षकों का जिक्र किया गया है, क्योंकि उच्च प्राथमिक विद्यालय में जो सिक्स टू एट में पढ़ाई होती है उसमें मेन सब्जेक्ट यही है, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और लैंग्वेज का पेपर होता है। तो अब जिस लेवल को पढ़ाने जा रहे हैं वो जाहिर सी बात है वो सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, उसी के टीचर हायर किए जाएंगे। तो इसमें जो बात की गई है BCom और BTECH का जिक्र नहीं किया गया है, जबकि आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे गणित का, सामाजिक का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तीनों आपका गणित यानी मैथ और साइंस, एसएसटी और भाषा शिक्षक, इसका जिक्र किया गया है। वहीं BA BSc वालों का जिक्र किया गया है। आप देख पा रहे होंगे हर जगह ये दिखेगा, लेकिन कहीं पर BCom, BTech, BBA ये सब नहीं दिखेगा। तो जैसा कि BCom में जो सब्जेक्ट अकाउंटेंसी या जो पढ़ाए जाते हैं वो सिक्स टू एट में नहीं पढ़ाए जाते हैं, वो नाइन्थ से स्टार्ट होता है। इसीलिए टीजीटी पीजीटी में आप देखेंगे कॉमर्स वालों को के लिए जो है अलग से एलिजिबिलिटी आती है, लेकिन सिक्स टू एट में कॉमर्स वालों के लिए एलिजिबिलिटी नहीं आती है, ऐसा आपने देखा होगा। और ये आने वाली भी है जो आप देख सकते हैं। इसमें दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जैसा कि ctet का पेपर सेकेंड जब आप देते हैं वही BCom वाले, तो वो SST लेते हैं। यहाँ पे ctet में भी आप देखेंगे SST और साइंस दो ऑप्शन रहता है, जो तो BCom वाले भी यहाँ पे SST लेते हैं। वहीं BTech वाले आप देखेंगे तो वो जो है साइंस और मैथ को सिलेक्ट करते हैं।
यूपी में जो जूनियर एडेड आई हुई थी उसमें आपने देखा होगा कि BTECH वाले जो है एग्ज़ाम अप्लाई किए थे, एग्ज़ाम भी उन्होंने दिया, रिजल्ट भी दिया, जबकि मामला कोर्ट में चल रहा है उसका। वहीं 2013 में भी यूपी में लगभग उनतीस हज़ार जो समथिंग वैकेंसी आई थी उसमें भी यही था कि जो BTECH वाले थे उसमें उन्होंने एग्ज़ाम दिया और रिज़ल्ट भी आया। ये सारी चीज़ें आपने देखी होंगी। और इसमें जो है BTECH वाले क्यों, क्योंकि BTECH में उन्होंने जो चार साल मैथ पढ़ी होती है उस बेस पे, और बीएससी में भी जो अभ्यर्थी चार साल तक, सॉरी तीन साल तक बीएससी आपका जो मैथ होता है उस बेस पे उनका उन्हों वे अप्लाई करते हैं कि BTECH में उन्होंने मैथ पढ़ रखी है, बीएससी में वही चीज़ है, तो वो उस बेस पे करते हैं। और इसको BCom BCom और BTECH की बात करें तो ना तो आरटीई एक्ट में है और ना ही एनसीटीई की गाइडलाइन में ये कुछ मेंशन किया गया है। तो अब जो है डिटेल नोटिफिकेशन पर डिपेंड करेगा दोस्तों कि यहाँ पे यानी बिहार राज्य सरकार, यूपी का भी मैंने बता दिया कि यहाँ पे BTECH वाले अप्लाई किए थे, BCom वालों के लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, BBA वालों के लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि इनका जो आप देख पा रहे होंगे अकाउंटेंसी से रिलेटेड ये सारा जो सिक्स टू एट में नहीं पढ़ाया जाता है, ये नाइन्थ से स्टार्ट होता है। तो BCom और BBA के लिए थोड़ा सा मुश्किल यहाँ पे देखने को मिल सकता है। BTECH वाले जो हर साइंस के बेस पर वो जो है साइंस मैथ में जो है एलिजिबल हो जाते हैं, तो उनके लिए तो नहीं कोई बात है, यहाँ पे लग रहा है कि उनको चांस मिल जाएगा। लेकिन BCom और BBA के लिए यहाँ पे थोड़ा मुश्किल दिख रहा है, क्योंकि बहुत से अभ्यर्थी जो BCom किए हुए हैं उनके कमेंट आए हुए हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे इस चीज़ को समझ लीजिएगा। दूसरी बात, यहाँ पे इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन आना बाकी है, तो तीन से पहले आपका डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसमें सब कुछ जो है आप सभी का क्लियर हो जाएगा। दूसरी बात, यहाँ पे सब्जेक्ट से रिलेटेड जिन अभ्यर्थियों ने BA किया है, BA किया है या फिर बीएससी किया है, आपने अगर तीनों साल में अगर दो सब्जेक्ट आपका होगा, तीनों साल में कोई दो सब्जेक्ट होगा, तो आप जो है आ, जैसे BA वाले हैं, आप अगर सॉरी आर्ट वाले जितने भी हैं, चाहे आपने सोशल से किया हो, हिस्ट्री से किया हो, ये सारी चीज़ें आपने जो भी की है, तो उसमें आपका जो है ये SST में आएगा। आप लोग SST से अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी वाले जिन्होंने मैथ मैथ से किया है, फिजिक्स केमिस्ट्री है, और जिनका बायो से है यानी जूलॉजी बॉटनी से है, आप लोग जो है इसमें आएंगे मैथ और साइंस में। तो जो भी साइंस वाले स्टूडेंट हैं उसमें मैथ साइंस मैथ दोनों रहेगा। SST वालों से रिलेटेड SST में आपका जो जो है हिस्ट्री हुआ या जो इसमें जितने भी आते हैं सब जो है SST में आएगा, और साइंस वालों में science math physics chemistry math है और बायो है, ये सारे क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट जो है आपके आएंगे। तो I hope कि आप सभी को ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। और वही लैंग्वेज में दोस्तों अगर आपने BA कर रखा है, BA में अगर आपका हिंदी आपने BA हिंदी से किया है या फिर आपका संस्कृत है या फिर उर्दू है, इस तरह से लैंग्वेज वाले जो हैं, तो आप लोग जो है इसमें आप जो जो आपका लैंग्वेज होगा उससे अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope कि आप सभी का इससे रिलेटेड, चाहे आपने BA किया हो, बीएससी किया हो, BCom किया हो, BBA किया हो, BTECH किया हो, आप सभी के डाउट क्लियर हुए होंगे। और आपका सब्जेक्ट, आपको किस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग अगर आपने BA किया है तो आपको SST में अप्लाई करना है, बीएससी आपने कर रखा है तो आप जाहिर सी बात है बीएससी आपने किया है, साइंस से किया है, फिजिक्स, आप मान लीजिए मैथ ही आपने पढ़ा है, मैथ केमिस्ट्री फिजिक्स, तो वो फिजिक्स केमिस्ट्री और फिजिक्स तो साइंस में ही आता है, तो वहाँ पे साइंस ऐड होगा ही। तो ये सभी जो है साइंस में आएंगे बीएससी वाले, और वो BA वाले जो हैं इनका जो सब्जेक्ट है वो sst में आएंगे। बाकी लैंग्वेज वाले जो हिंदी संस्कृत इस तरह से होगा जिनका, उनका जो है लैंग्वेज में आ जाएगा। तो I hope कि आप सभी का इससे रिलेटेड सारा डाउट क्लियर हुआ होगा। बाकी अब आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.